तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं uk07 rider के बारे में। तो uk07 rider reality बताए JOKER MEME के पीछे। जहां गाइस आप लोगों को याद होगा जब uk07 rider bigg boss में थे तो उनके ऊपर बहुत सारे जोकर मीम्स बने थे, स्पेशली उनका डांस को लेकर। बेसिकली वीकेंड के बारे में उनको कभी-कभी डांस के चैलेंजेस मिलते थे एंड लोग उनके वो डांस के क्लिप्स के ऊपर बहुत सारे मीम्स बनाते थे वो जोकर वाला। तो इस चीज के पीछे एक्चुअल स्टोरी क्या है, uk07 rider recently bharti tv podcast में रिवील करके बताया, आप खुद सुन लीजिए।
जोकर वाला मीम उसी दिन से ट्रेंड हुआ था जब आप दोनों शो में अंदर आए थे।
हाँ हाँ, क्योंकि ये पहले नाच चुके थे।
मैं, मैं डांसर नहीं हूँ यार, बट मैं अपनी माँ का चेहरा देखने के लिए ना मैंने नेशनल टेलीविजन पे अपने हाथ पैर फेंकने शुरू कर दिए।
ऑब्वियसली।
मैंने कहा यार बस मैं वो कंपटीशन जीत जाऊं और मेरे को मेरी you know mummy की वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी। और आप दोनों उसका लाइव प्रूफ हो क्योंकि आप वहां पर थे।
एग्जैक्टली।
मैंने हाथ पैर भी जोड़ लिए थे। मेरे को मैं बोलता ना, अगर मेरे को वो चड्डी में आने के लिए भी बोलते ना, मैं वो भी कर देता क्योंकि मुझे उस टाइम मम्मी को देखना था। बट लोगों को ये साइड ऑफ द स्टोरी कभी पता ही नहीं थी कि मैं वो क्यों कर रहा हूँ।
क्यों कर रहे थे?
इतना ही नहीं, uk07 rider ये भी रिवील करके बताया कि वो कितना लाख डोनेट कर चुके हैं ऑलरेडी तीन महीना में। जी हाँ, इफ यू डोंट नो तो उनका uk07 foundation भी है जिसमें कि वो डोनेशन एंड चैरिटी वर्क करते हैं। उन लोगों ने 42 लाख के डोनेशंस कर चुके हैं। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं मालदीव्स वर्सेस लक्षद्वीप कंट्रोवर्सी के बारे में। तो गाइस लास्ट दो वीडियो से मैं इस कंट्रोवर्सी को डिटेल्ड वे में कवर कर रहा हूं, आपने देखा ही होगा। इफ यू डोंट नो तो एक बार जाकर देख लेना। दोनों साइड से बहुत सारे ओपिनियंस एंड रिएक्शंस आए हैं, but finally Maldives association of tourism industry की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आया। उन्होंने प्रेस रिलीज में एकदम क्लियरली बोला कि हम लोग स्ट्रांगली कंडेम करते हैं the words of those ministers. उन लोगों ने जो डेरोगेटरी कमेंट्स पास किए थे towards prime minister Modi and Indians, वो चीज के हम बिल्कुल अगेंस्ट हैं। इंडिया काफी टाइम से हम लोगों का हेल्प करते हुए आए हैं एंड वी होप कि फ्यूचर में भी हम लोग का रिलेशनशिप अच्छा रहे। वेल, कुछ मालदीव्स के मिनिस्टर्स एंड अब टूरिज्म इंडस्ट्री भी ये चीज कंडेम कर रहे हैं। तो क्या आपका ओपिनियन चेंज हुआ है मालदीव्स को लेकर या फिर आपका सेम ही ओपिनियन है? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। बाकी आप लोग जो अपना ओपिनियंस रखते हो मेरे वीडियोस में वो रीड करके मेरे को बहुत अच्छा लगता है। बट क्या आप लोगों को ये पता है कि आप अपने ओपिनियंस के थ्रू पैसे भी कमा सकते हो? जी हाँ, I am talking about the Probo app. So Probo India का पहला ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जहां पर आप अपना ओपिनियन देके, जिसको नॉर्मली लोग ऐसे ही फ्री में दे देते हैं, इधर पैसे कमा सकते हैं। It's very easy to use. बस यहां पर आपको येस और नो में अपना ओपिनियन देना होता है। बहुत सारे कैटेगरीज यहां पर अवेलेबल है, बट आप अपने इंटरेस्ट के कैटेगरी को चूज कर सकते हो, जैसे कि यूट्यूब, क्रिप्टो, स्पोर्ट्स एटसेट्रा। भाई प्रोबो काफी ट्रस्टेड ऐप है, यहाँ पर दो करोड़ से भी ज्यादा यूजर्स है। नाउ रिसेंटली जो इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का सीरीज हुआ था, वहां पर मैंने अपने ओपिनियन देकर पैसे कमाए थे। सिमिलरली अभी इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान वाला सीरीज स्टार्ट होने वाला है एंड इसमें क्वेश्चन आया हुआ है, क्या इंडिया ये सीरीज को जीतेगी? वेल, मुझे तो ऐसा लगता है कि वो लोग जीत जाएंगे, तो मैंने यहाँ पर यस डाल दिया है। सिमिलरली आप भी इस क्वेश्चन में अपना ओपिनियन दे सकते हो एंड अगर तो आप काफी ज्यादा श्योर हो तो आप क्वांटिटी भी इंक्रीज करके अपने प्रॉफिट्स को इंक्रीज कर सकते हो। बाकी यहाँ पर Unlimited deposits and unlimited withdrawals हो जाता है, वो भी काफी इजीली, चाहे वो यूपीआई, पेटीएम या फिर कार्ड के थ्रू हो, आपको चूज करना है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली गाइस, अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से प्रोबो को डाउनलोड करते हो तो आपको अप टू ट्वेंटी फाइव रुपीज का बोनस भी मिलेगा, तो मिस आउट मत करना यार इसे, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अभी जाकर चेकआउट कर लेना। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले मुनावर फारूकी वर्सेस आयशा खान के बारे में। तो आयशा खान ऑलरेडी मुनावर फारूकी के टू टाइमिंग को एक्सपोज की हुई है, आप लोगों को पता ही होगा बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ था। बट अब आयशा खान वार्निंग दे दी मुनावर फारूकी को कि वो और भी उनको एक्सपोज कर देगी। जहां इन दोनों के बीच में उतना कुछ खास नहीं बन रहा अब घर में। एंड bigg boss की तरफ से एक प्रोमो आया जहां पर आयशा काफी गुस्सा लग रही थी मुनावर से एंड वो हाउसमेट्स को बोल रही होती है उसे अंदाजा नहीं है कि मैं उसे किन किन चीजों पर कॉल आउट कर सकती हूँ, बहुत कुछ बताना बाकी है, अभी तक तो दो तीन बातें बताई है और अब सब कुछ चीथड़े उड़ा कर जाऊंगी शो से जब जाऊंगी तो फिर जो होना है होए। ये सब बातों को सुनकर मुनावर साइड से एंटर करते हैं जब आयशा बोल रही होती है और अब वो पर्सनल रीजंस यहाँ पे यूज कर रहा है जिस चीज के लिए आप मुझे थ्रू आउट चुप कराते रहे हो। तो मुनावर उनसे पूछते हैं कौन से पर्सनल रीजंस यूज किया है मैंने, तो आयशा बोलती है मैं इतना सब कुछ होने के बाद भी चीजें नहीं बोल रही हूँ, enough, you are a liar and I will speak about it. इसके बाद वो और भी ज्यादा चिल्ला कर बोलती है you know what you have done to me and if I am not speaking about it shut up. इसके बाद नेक्स्ट सीन में मुनावर ऐसे ही अकेले लेटे हुए होते हैं एंड वो bigg boss से बात करते हुए बोलते हैं it's getting too much now, it's really personal, it's really private, I really need to talk. भाई साहब यहाँ पर मुनावर क्लियरली बोल रहे हैं कि बहुत पर्सनल एंड प्राइवेट चीजें हैं ये सब, तो ऐसा क्या आयशा एक्सपोज करने के बारे में बात कर रही है अब हम लोग को पता नहीं। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही serious and disturbing case of a startup CEO and her four year old child के बारे में। वेल, जब से ये वाला स्टोरी बाहर आया है सोशल मीडिया में this story has went viral. It's about a startup CEO जो कि अपने ही चार साल बच्चे को मार दी। ये स्टोरी स्टार्ट होता है गोवा से जहां पर ये वुमेन गई थी अपने बच्चे के साथ एंड जब वो होटल से चेकआउट कर ली थी तब स्टाफ गए थे उनके रूम को क्लीन करने के लिए, तभी उन्होंने कुछ ब्लड स्टेन्स नोटिस किए एंड वो अपने मैनेजमेंट को इन्फॉर्म किए। उसके बाद होटल मैनेजमेंट वालों को कुछ फिशी लगा इसलिए वो गोवा पुलिस को भी इन्फॉर्म किए। Then जब सीसीटीवी फुटेज को रिव्यू किया गया तब पता चला कि जब ये चेक इन की थी तब वो अपने बच्चे के साथ आई थी, बट जब वो चेकआउट की थी उनका बच्चा was not with her and she was carrying a bag. Checkout करने के बाद वो होटल वालों से एक कैब अरेंज करवाई थी बेंगलुरु वापस जाने के लिए, तो पुलिस वो कैब वाले को कॉन्टैक्ट करके वो वुमेन से बात किए फोन पे एंड पूछे कि आपका बेटा कहाँ है, तो बोली कि मैंने अपने बेटे को एक फ्रेंड के घर में ड्रॉप करके आया गोवा में। पुलिस जब ये स्टोरी को चेक किया it was false, तो वो फटाक से कैब वाले को कॉल करके बोले कि प्लीज आप जल्दी नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाओ विदाउट इन्फॉर्मिंग हर। एंड वहां पर जब पुलिस वाले डिटेन किए they were shocked to find कि उस बैग में उस बच्चे का बॉडी था। This got even more disturbing जब लोगों को पता चला कि ये वुमेन कितनी क्वालिफाइड है। ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बोल दिया वो एक स्टार्टअप की सीईओ है, उसके ऊपर से वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से अपना पढ़ाई की है एंड उनको इवन फीचर किया गया है on the hundred brilliant women in AI ethics list. अभी इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस स्टार्ट ही हुआ है एंड अर्ली स्टेजेस चल रहे हैं, तो प्रीलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन के दौरान इसके पीछे रीजन ये बताया जा रहा है कि उनका सेपरेशन ऑलरेडी हो चुका है उनके एक्स हस्बैंड के साथ एंड रिपोर्ट्स के हिसाब से बताया जा रहा है कि शायद वो नहीं चाहती थी कि उनका बच्चा एक्स हस्बैंड से मिले। I am sure इतना इविल चीज शायद ही आपने कभी सुना होगा, पता नहीं कैसे वो ये सब कर ली। उनके और उनके एक्स हस्बैंड वाले सिचुएशन के बीच में बेचारा वो बच्चे की जान चल गई। Rest in peace to him. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Arijit Singh के बारे में। तो Arijit Singh बात किए सिंगर्स के एआई वॉइस के बारे में। जहां गाइस आपने सोशल मीडिया में कई सारे सिंगर्स के एआई सॉन्ग सुने होंगे जो कि उन्होंने नहीं गाया, बट एआई जनरेटेड होता है वो सॉन्ग। तो क्या ये सिंगर्स के करियर के लिए एक थ्रेट है? इस चीज के बारे में बात करते हुए Arijit Singh कहे, अगर किसी को मेरा वॉइस यूज करना है तो वो यूज कर सकता है, I am ready to license it, it would be great because it's never about the voice, it's just about the singing. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले 12th fail movie के बड़े रिकॉर्ड के बारे में। तो 12th fail movie IMDb का हाईएस्ट रेटेड इंडियन मूवी बन चुका है। जी हाँ गाइस, उन्होंने लिस्ट को टॉप किया विद 9.2 स्टार्स एंड वो बड़े बड़े हॉलीवुड ब्लॉकबस्टर मूवीज को भी क्रॉस कर लिए, जैसे कि Spiderman Across the Spider-Verse, Oppenheimer, Guardians of Galaxy and many others. अब I am sure आप में से मैक्सिमम लोग 12th fail movie देख लिए होंगे, अगर नहीं देखे हो तो क्या कर रहे हो यार, बहुत अच्छा मूवी है, एक बार जाकर देख लेना। तो इस 12th fail movie की जो एक्ट्रेस है, she is going viral, like literally जब से ये मूवी ओटीटी में रिलीज हुआ है तब से उनके इंस्टाग्राम में 7 डेज के अंदर 1 मिलियन फॉलोअर्स गेन हो गए। Already she has crossed 1.3 million followers and as you can see कि 28 दिसंबर को उनके 96 के फॉलोअर्स थे, बट अब 9 जनवरी को she crossed 1.3 million. अब ये 12th fail movie जिनके ऊपर एक्चुअली में बेस्ड है वो आईपीएस ऑफिसर से रोहित शेट्टी मिले एंड वो अपना एक्सपीरियंस शेयर किए। उन्होंने ये फोटो डाला था अपने इंस्टाग्राम में और वो बोले कि ड्यूरिंग कोविड वो उनके साथ काम किए थे when he was serving for Mumbai police. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले सलार के बारे में। तो सलार को best film of the year award मिला। जहां guys Dada Saheb Phalke international film festival awards 2024 में सलार पार्ट 1 को film of the year award दिया गया। आपको क्या लगता है, do they deserve this award और नॉट? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले harsh beniwal के बारे में। तो harsh beniwal daru with dad part 4 लाने वाले हैं। जहां गाइस वो अपने इंस्टाग्राम में ये फोटो शेयर करते हुए नीचे कैप्शन में लिखे daru with dad 4 coming very soon. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले fukra insaan के बारे में। तो fukra insaan से रिलेटेड ट्विटर में 3 लगातार ट्रेंड्स हुए थे, इसको शेयर करते हुए वो अपने ट्विटर में ये कहे, इतना सारा प्यार, I love you. And even वो अपने इंस्टाग्राम में ये फोटो शेयर करके दिखाया कि उनके ऊपर एक आर्टिकल लिखा गया था न्यूज़पेपर में। बेसिकली इसमें यही लिखा हुआ है कि वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है एक्टिंग करने के लिए, बट वो तभी प्रोजेक्ट को हाँ बोलेंगे जब उनको लीडिंग रोल मिलेगा, साइड रोल वो नहीं एक्सेप्ट करेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले thugesh के बारे में। तो thugesh अपने नेक्स्ट बिग प्रोजेक्ट के ऊपर बात की है, जहां किसी ने ट्विटर में उनसे पूछ लिया कि thugesh show का सीजन 2 कब आ रहा है, तो वो बोले कि सीजन 2 का तो टाइम है अभी, तो उसके पहले कुछ और बड़ा इंटरेस्टिंग आएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले डेढ़ हजार आईफोन चोरी के स्टोरी के बारे में। जहां गाइस अप्रोक्सीमेटली डेढ़ हजार आईफोन चोरी हो गया था, जिसका कॉस्ट है अप्रोक्सीमेटली 9.7 करोड़। वेल ये इंसिडेंट लास्ट ईयर सितंबर मंथ में हुआ था, जब चेन्नई टू कोलकाता एक ट्रक जा रहा था विद आईफोन्स। अब जब ये ट्रक ट्रैवल कर रहा था तब अचानक से एक पेट्रोल पंप में वो रुक गया एंड समथिंग वाज फिशी। तो ट्रक को जब ट्रेस किया गया तब पता चला कि वहां से आईफोन्स चोरी हो चुके हैं। इतना टाइम हो गया अभी तक इस पर कोई भी एक्शन नहीं लिया गया, एफआईआर भी रजिस्टर हुआ था अक्टूबर टेंथ में। तो जब ये बात कैलकाटा हाई कोर्ट तक पहुंची तब उन्होंने ऑर्डर किया of an in depth probe. तो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पोकी अल्ट्रा डी को मिल चुका उनका silver play button and बुबाई ड्राइंग स्टार को मिल चुका उनका golden play button. So many many congratulations to both of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं speed के बारे में। तो speed के साथ एक खतरनाक प्रैंक कर दिया गया, जहां गाइस वो यूट्यूब में लाइव आए थे एंड वो ब्राजील गए हुए हैं करंटली। एंड ब्राजील में एक यूट्यूबर ने उनके अगेंस्ट एक खतरनाक प्रैंक किया। उनके तरफ से भाई क्रेजी रिएक्शंस आए थे, आप देख लो।
Relax, relax, tranquilo.
और जिस यूट्यूबर ने speed के साथ ये प्रैंक किया उनसे जब पूछा गया कि उन्होंने कैसे ये प्लान किया तो बोले कि ओरिजिनली उनका प्लान बहुत ही भयंकर था, वो गन्स वगैरह भी देने वाले थे गैंग मेंबर्स को, but of course YouTube policies के वजह से उन्होंने मना कर दिया। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले काई सेनेट के बारे में। तो भाई ये स्ट्रीमर ने ऑलमोस्ट अपना सेटअप फोड़ दिया जस्ट because वो एक गेम में हार गए। जी हाँ गाइस, काई सेनेट थर्टी थाउजेंड डॉलर्स का एक बेट लगाए थे गेम पर एंड जब वो हार गए तब उनके तरफ से ये रिएक्शन आया। सो या तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, बट भूलना मत गाइस, जरूर से जाकर प्रोबो ऐप को डाउनलोड कर लेना और मेरे लिंक के थ्रू आपको अप टू 25 रुपीस का बोनस भी मिलेगा। Link is in the description. बाकी अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स में मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो यस, सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.